हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है ये विभिन्न राज्य सरकारों की प्रमुख योजनाओं के बारे में इसमें बताया गया है। तो जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, दो तीन क्वेश्चन हर करंट अफेयर में पूछा जाता है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखिए कि अदर अदर स्टेट में कौन-कौन सी योजनाएं चलाई जा रही है हर स्टेट में, उसी के बारे में जिक्र है और उनके बारे में विस्तार से हम लोग बात करेंगे। तो पहला नंबर पे देख रहे हैं बिहार सरकार को, और बिहार में इस समय बहुत bpsc भी है और टीचर एग्जाम भी है, दोनों है। तो दोनों परीक्षाओं में पूछा जा सकता है। हर घर गंगा जल योजना, तो ये बिहार की योजना है, हर घर गंगा जल योजना। इस योजना का जो मुख्य बिंदु है वह है दो हज़ार इक्यावन की जनसंख्या को टारगेट करते हुए गंगा नदी के पानी को पाइपलाइन के जरिए राजगीर, गया, बोध गया व नवादा उपलब्ध करवाना, नवादा को उपलब्ध करवाना। तो चार राज, चार जो उसके जिले हैं जिसमें राजगीर है, गया है, बोध गया और नवादा, इनको फोकस कर कर ये योजनाएं चलाई जा रही है और आगे इसको और बढ़ाया जाएगा। और ये जो है दो हज़ार इक्यावन की जो जन, जनसंख्या है उसी को टारगेट में करते हुए चलाई जा रही है। तो इसको ध्यान में रखिएगा। ये आप, आपसे इतना तो विस्तृत नहीं पूछेगा, लेकिन ये पूछेगा कि हर घर गंगा जल योजना किस राज्य सरकार की योजना है। आगे है मुख्य, मुख्यमंत्री डिजिटल यो, हेल्थ योजना। जो मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना है वो किस सरकार द्वारा चलाई जा रही है, कहाँ की सरकार, तो बिहार में ये चलाया जा रहा है। दोनों योजनाएं बिहार की है। और अब देखते हैं मुख्यमंत्री डिजिटल हेल्थ योजना का मुख्य बिंदु क्या है। तो देश में अपनी तरह की पहली योजना है। देश में अपनी तरह की यह क्या है, पहली योजना है। इस योजना की सहायता से अब डिजिटल हेल्थ ऐप के जरिए अस्पताल में डॉक्टर और बेड की उपलब्धता आदि की जानकारी मिल सकेगी। इसके उप-, इसके जरिए क्या किया जाएगा बिहार सरकार द्वारा, जो मतलब वहाँ के जो लोकल एरिया है या लोग जो हैं वहाँ पे डॉक्टर के मतलब डॉक्टर से संबंधित और बेड से संबंधित जानकारी इस ऐप के माध्यम से प्राप्त कर सकते हैं। आगे है उड़ीसा सरकार। तो उड़ीसा सरकार भी कुछ योजनाएं चला रही हैं, जिसमें है मो घर योजना और मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना और घर पर पोषण योजना चलाई जा रही है। तीन योजनाएं हैं। तो मो घर योजना क्या है इसको जान लेते हैं। मो घर योजना मौजूदा आवास योजना में योजना से छूट छूटे हुए लोगों को आवास के लिए वित्तीय सहायता देना। मौजूदा जो आवास योजनाएं चल रही हैं उनसे छूटे हुए लोगों को वित्तीय सहायता देना। किस लिए सहायता? आवास बनाने के लिए। इसी को करें मो घर योजना है, हमारा घर एक प्रकार से। और दूसरा जो योजना है उड़ीसा का वो है मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना है। इसमें क्या किया जा रहा है, शिक्षा मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस-, पुरस्कार योजना में छात्रों, शिक्षकों, प्रधानाचार्यों आदि को शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य हेतु पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। इसमें इसमें छात्र भी हैं, टीचर भी हैं और प्रिंसिपल भी हैं, इनको पुरस्कार दिया जाएगा वो अगर अपने क्षेत्र, शिक्षा के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान योगदान देते हैं तो। आगे है हर घर, हर नहीं सॉरी घर पर पोषण योजना। जो घर पे पोषण योजना है ये भी उड़ीसा का ही पार्ट है। तो ये उड़ीसा से तीन चल रहा है, मो घर योजना, मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना और उड़ीसा से घर पर योजना, जो घर पर पोषण योजना है ये भी उड़ीसा का ही है। तो इसको आप ध्यान में रखकर बताइएगा। आगे जो है इसका कि अविकसित तथा कमजोर बच्चों एवं अनीमिया पीड़ित महिलाओं को घर घर जाकर पौष्टिक भोजन उपलब्ध सुनिश्चित करवाना ही घर पर पोषण योजना का मुख्य उद्देश्य है। आगे हम देखेंगे मेघालय के बारे में भी है, तो आगे कर लेते हैं इस तरह। अब मेघालय के बारे में देख लेते हैं। मेघालय में दो योजनाएं भी चलाई जा रही हैं, जो चर्चित योजनाएं हैं वहीं से क्वेश्चन आने की संभावना है, वही सब है। आगे है मेघालय में नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम, नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम चलाया जा रहा है। और एक है आपका कि ग्रामीण पिछड़े वाले सुअर पालन योजना, दो योजनाएं चलाई जा रही है मेघालय में। मेघालय में एक है नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम योजना है और दूसरे का नाम है ग्रामीण पिछड़े वाले सुअर पालन योजना है। ये दोनों मेघालय में चलाए जा रहे हैं। तो नागरिक जुड़ाव और संचार योजना जो है वो क्या है, उसका मुख्य उद्देश्य क्या है या थीम क्या है, ये देखिए। तो नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम योजना सरकार की सभी योजनाओं को जमीनी स्तर तक पहुंचाना और अधिक से अधिक लोगों को लाभ दिलाना ही इसका मुख्य काम है नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम योजना का। जो ग्रामीण पिछड़ा वाले सुअर पालन योजना है उसका मुख्य क्या, क्या उद्देश्य है, सुअर पालन को प्रोत्साहित करना तथा किसानों को, किसानों के आय के सृजन के अवसर उपलब्ध कराना ही इस योजना का मुख्य उद्देश्य है ग्रामीण पिछड़े वाले सुअर पालन योजना का। तो इसको आप ध्यान से नोट करते रहिएगा दोस्तों। तमिलनाडु योजना, तमिलनाडु योजना क्या है, तमिलनाडु में कौन कौन सा, सॉरी तमिलनाडु स्टेट है, उसमें जो योजनाएं चला रही है वह सवास योजना ऐप है। सवास योजना जो योजना एवं ऐप है, तो इसमें क्या है, स्वच्छ स्वच्छता कर्मचारियों और उसके परिवार के सदस्यों के कल्याण को बढ़ावा देना मुख्य उद्देश्य है इस योजना का। आगे देखते हैं सिक्किम द्वारा जो चलाया जा रहा है योजनाओं में, सिक्किम द्वारा जो दो योजनाएं हैं मुख्य रूप से, उसमें है अम्मा योजना और बहिनी योजना। कौन कौन सा, अम्मा और बहिनी, बहन और अम्मा, माँ और बहन, इस तरह जोड़कर देख सकते हैं। तो सिक्किम दो योजनाएं चला रहा है, उसमें अम्मा योजना है और बहिनी योजना है। तो अम्मा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, गैर कामकाजी माताओं को उनके बैंक खाते में सालाना बीस हज़ार रुपये प्रदान करना। कितने हज़ार रुपये? तो बीस हज़ार रुपये प्रदान करना इस सिक्किम स्टेट की प्रमुख योजनाओं में एक है कि अम्मा योजना के तहत जो गैर कामकाजी माताओं को उनके बैंक खाते में सालाना बीस हज़ार रुपया प्रदान करना है। आगे है बहिनी योजना। बहिनी योजना के अंतर्गत है कक्षा नौ से ऊपर छात्रों को मुफ्त से सैनिटरी नेपकिन वितरित करना है। सैनिटरी नेपकिन को विकसित करना मतलब देना है, वितरित करना है। तो ये बहिनी योजना है, ये बहुत अच्छी योजनाएँ हैं, दोनों को याद रखिएगा। एक है जो बहिनी योजना है बहुत चर्चित है जो दोस्तों, ये सिक्किम स्टेट ऐसा पहली बार कर रहा है, तो ये योजनाएँ याद रखिएगा कि इसमें यह है कि कक्षा नौ से ऊपर की जो छात्राएं हैं उनको मुफ्त में सैनिटरी पैपकिन वितरित किया जा रहा है, तो ये याद रखिएगा। आगे छत्तीसगढ़ सरकार, छत्तीसगढ़ सरकार है जो छत्तीसगढ़ में, उसमें एक योजना चलाई जा रही है जिसका नाम है मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना। कौन सी योजना है? तो मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना है। इसमें क्या है, मुख्यमंत्री महतारी न्याय रथ योजना में राज्य की महिला योग आयोग के द्वारा महिलाओं के अधिकारों के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है महतारी न्याय रथ योजना का, कि राज्य की जो महिलाएं हैं उनको अधिकारों के बारे में उनको क्या करना है, जागरूक करना है, बढ़ावा देना है। आगे देखते हैं हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश को देख लेते हैं। इसमें अब जो हिमाचल प्रदेश सारी योजनाएं ला रहा है कौन कौन सा है, एक है इंदिरा गांधी, सॉरी इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना है, और दूसरा है आपका सुख आश्रय योजना है, तीसरा है संजीवनी परियोजना, चौथा नंबर पे आपका है हिमकैड योजना है एक, और एक पांचवा है आपका नारी को नमन योजना। तो इसमें पांच योजनाएं हैं, इनको आप ध्यान से देंगे कि पांच योजनाएं कौन है। तो पहला हिमाचल प्रदेश में पांच योजनाओं में पहला मान लीजिए इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना है, सुख आश्रय योजना है, संजीवनी योजना है, और इसके बाद हिमकैड योजना है और नारी को नमन योजना है। तो ये योजनाएं हैं। तो जो इंदिरा गांधी महिला सम्मान निधि योजना है उसमें क्या है, महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए हर महीने पंद्रह सौ रुपयों की आर्थिक सहायता देना। देखिए यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये आर्थिक सहायता दिया जा रहा है हर महीने महिलाओं को। आगे है सुख आश्रय योजना। इस योजना का क्या उद्देश्य है, तो सुख आश्रय योजना का है कि राज्य के अनाथ और ज़रूरतमंद बच्चों को बेहतर जीवन और शिक्षा प्रदान करना। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि ज़रूरतमंद जो बच्चे हैं उनको क्या है, शिक्षा और जीवन स्तर के बेहतर के लिए क्या है, सहायता या अवसर प्रदान करना, ये सुख आश्रय योजना का मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों, योजनाएँ हर सरकार द्वारा चलाई जाती है, लेकिन वो योजनाओं का जो कार्यान्वयन है, लोगों तक जो उसका पहुँच है बहुत ही कम है। मात्र कर सकते हैं सौ रुपया में अगर कर दें, अगर सौ परसेंट में बीस पच्चीस परसेंट तो उतना भी नहीं पहुँच पाता है। बस ये नाम का कागज़ पे ज़्यादा है, तो आपको कागज़ वाला जो है चीज़ है, पन्ने पे जो छपा हुआ है उसको ध्यान में रखना है। ये नहीं सोचना है कि ये हमारे स्टेट में लागू हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है, तो इससे नहीं है। लेकिन योजनाएँ सरकार बहुत चलाती रहती है और इसको लागू भी करती है, लेकिन जो इसका जो लाभ पहुंचना होता है बहुत कम मात्रा में, मतलब सौ में कह ले तो दस दस परसेंट बीस परसेंट पहुँच जाए लोगों तक तो बहुत है। आगे चलते हैं, संजीवनी परियोजना। संजीवनी परियोजना के तहत क्या किया जा रहा है, ये देखिए हिमाचल प्रदेश में तो छोटे डेयरी किसानों को उनके पशुधन के लिए दरवाजे तक गुणवत्तापूर्ण देखभाल सुनिश्चित करना है। आगे है हिमकैड योजना। इस योजना के तहत क्या है दोस्तों, तो राज्य में किसानों को सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराना है। हिमकैड योजना के तहत क्या करना है, हिमकैड योजना कहाँ की योजना है, तो हिमाचल प्रदेश की योजना है। और इसके तहत किया क्या जाता है हिमकैड योजना के तहत, तो इसके तहत किया जाता है कि राज्य के जो राज्य में किसानों की जो सिंचाई की सुविधा उपलब्ध कराना ही मेन उद्देश्य है। तो आगे चलते हैं, नारी को नमन योजना। नारी की नमन योजना किसकी है, तो ये भी है हिमाचल प्रदेश की। और इसमें क्या है, राज्य के भीतर महिला यात्रियों को बसों के किराए में 50% की छूट दी जाएगी। जो राज्य के भीतर महिला यात्रियों को बसों में 50% की छूट दी जाएगी। तो दोस्तों यहाँ तो 50% दिया जा रहा है हिमाचल प्रदेश में, दिल्ली में तो महिलाओं को पूरा का पूरा छूट है, उनका किराया ही नहीं लगता है। आगे चलते हैं, उत्तराखंड को देखते हैं। उत्तराखंड में भी चार है मुख्य रूप से। इसमें कौशल उन्नयन रोजगार योजना है। आपको योजनाएँ ज़्यादा याद रखना है, उसका मुख्य उद्देश्य थोड़ा कम याद रहेगा तो चलेगा, लेकिन आपको अगर पीसीएस देने जा रहे हैं तो आपको दोनों बातें ध्यान रखनी पड़ेगी। आगे देखते हैं, उत्तराखंड में एक है कौशल उन्नयन रोजगार योजना और दूसरा है आपका मुख्यमंत्री एकल महिला स्वराज योजना, इसको याद रखिएगा। और तीसरा है आपका रेशम कीट बीमा योजना। तो ये तीन योजनाएं हैं जो उत्तराखंड से संबंधित है, कौशल उन्नयन रोजगार योजना, मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना और रेशम कीट बीमा योजना। तो पहले पहले वाले को देख लेते हैं मुख्य उद्देश्य में। कौशल उन्नयन रोजगार योजना में क्या है, तो विदेश में करियर बनाने के इच्छुक युवाओं को प्रशिक्षण देना। विदेश में करियर बनाने के इच्छुक युवाओं को प्रशिक्षण देना ही कौशल उन्नयन रोजगार योजना का मुख्य उद्देश्य है। आगे है मुख्यमंत्री एकल महिला रोजगार स्वरोजगार है, तो स्वरोजगार में आप जानते हैं क्या होगा, तो यह योजना राज्य के एकल महिलाओं को जैसे विधवा, परित्यागता, तलाकशुदा, किन्नर आदि को अपने काम करने, काम शुरू करने के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करने और उन्हें आर्थिक रूप से स्थिर बनाने में मदद करेगी। ये योजना जो है मुख्यमंत्री एकल महिला स्वराज योजना, जो महिलाएँ एकल रह गई हैं, जिसमें उसमें विधवा विधवा भी आ रही हैं, परित्याग कोई छोड़ दिया है, तलाकशुदा है, और इसके बाद किन्नर लोग हैं, इनको ये सुविधा दिया जाएगा कि वो अपना काम शुरू कर सके, इसलिए उनको वित्तीय सहायता प्रदान की जाएगी। आगे देखते हैं रेशम कीट बीमा योजना। इस योजना के तहत क्या किया जा रहा है? तो रेशम उत्पादकों को जलवायु परिवर्तन, पानी की कमी और अन्य खतरों से प्रभाव से बचाने के लिए फसल बीमा उपलब्ध कराना है, इसका मुख्य उद्देश्य है। तो रेशम कीट बीमा कार्यक्रम योजना में क्या है कि रेशम उत्पादकों को जो जलवायु परिवर्तन, पानी की कमी और अन्य खतरों के प्रभाव से बचाने के लिए फसल बीमा उपलब्ध कराना इसका मुख्य उद्देश्य है। तो किसका मुख्य उद्देश्य है? रेशम कीट बीमा योजना का। तो कौन-कौन सी योजनाएँ थी उत्तराखंड की? पहला था कौशल उन्नयन रोजगार योजना, दूसरा था मुख्यमंत्री एकल महिला स्वराज योजना, तीसरा था आपका रेशम कीट बीमा योजना। तो इन योजनाओं को आप जरूर याद करिएगा। आगे है कर्नाटक का है दोस्तों। कर्नाटक का एक बेसिक है, आपको कुछ योजनाएँ अगर याद हो जाती है जैसे चार पांच स्टेट की, तो आप उसमें से ऑप्शन के तहत जा सकते हैं, हो जाएगा। तो आपको दो तीन बार वीडियो देखना पड़ेगा या कोई किताब लेकर पढ़ लीजिए जो आप अच्छा समझते हैं। कोई भी करंट अफेयर का एक मंथली मैगजीन लगवा लीजिए, जैसे प्रतियोगिता दर्पण पीसीएस कर रहे हैं तो प्रतियोगिता दर्पण आपको अच्छा पड़ेगा। और अगर आप जैसे कि ये, ये सेंट्रल का कर रहे हैं, I S P, I S का कर रहे हैं, तो उसके लिए दृष्टि का आपको बेस्ट पड़ेगा। दृष्टि ले लीजिए, क्रॉनिकल ले लीजिए, इतना बहुत है, एक मंथली पढ़ना चाहिए। और I S के लिए भी आपका प्रतियोगिता हो जाएगा, लेकिन कहीं ना कहीं दृष्टि अच्छा करेगा, दृष्टि क्रॉनिकल अच्छे रहते हैं। तो आगे चलते हैं कर्नाटक। कर्नाटक में क्या है? शक्ति स्मार्ट कार्य योजना है। शक्ति स्मार्ट कार्य योजना जो है ये कर्नाटक राज्य में चलाई गई प्रमुख योजनाओं में है। इसमें क्या है, शक्ति स्मार्ट योजना के तहत क्या किया जा रहा है, तो महिलाओं को बसों में मुफ्त यात्रा का लाभ उठाने के लिए स्मार्ट कार्ड प्रदान किया जाता है। स्मार्ट कार्ड जो महिलाओं को दिया जा रहा है, जिससे वो बसों में क्या है, मुफ्त सफ़र कर सकें। तो दोस्तों ये तो कर्नाटक सरकार की रही बात, हमारे यूपी सरकार की अभी बातें नहीं हुई। तो यूपी सरकार तो बहुत घटिया यार, वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या होता है, पैसा लगता है इस मामले में, बस के मामले में सबसे ज़्यादा हमको लगता है भाड़ा वहीं का है। दिल्ली तो आप पंद्रह से पंद्रह रुपये में इधर से उधर घूम लीजिए, पच्चीस रुपये हाईएस्ट भाड़ा रहेगा पूरा। लेकिन आप यूपी में जाइए, सबसे प्राइवेट से ज़्यादा सरकारी बसों का किराया है। अब हम तेलंगाना की बात करते हैं, चलिए खैर कोई बात नहीं, बड़ा स्टेट है, अभी विकसित नहीं हुआ है उतना। तेलंगाना, तेलंगाना में क्या है? गीता कार्मिक बीमा योजना है तेलंगाना में। और इसके बाद आपका अप्सरा योजना है, पेंशन योजना, ये भी तेलंगाना का है। और तीसरा है आपका नेथना बीमा योजना, ये नेथना, नेथना को बुनकर बीमा योजना भी कहा जाता है। तो ये बातें याद रखिएगा। तो हम पहला देख लेते हैं गीता कार्मिक बीमा योजना क्या है। गीता कार्मिक बीमा योजना के तहत क्या है? ताड़ी निकालने वाले को पाँच लाख रुपये का बीमा प्रदान करना। जो ताड़ी निकालते हैं उनको क्या है, पाँच लाख रुपये का बीमा प्रदान करना है। गीता कार्मिक विकास योजना है, बीमा योजना है, इसको याद रखिएगा। और एक है अप्सरा योजना। ये क्या है भाई? अप्सरा योजना है। अप्सरा में है वृद्धों, विधवाओं, दिव्यांगों, बीमा, बीड़ी श्रमिकों, जो बीड़ी बनाते हैं उनको के लिए पेंशन सुविधा उपलब्ध कराना ही क्या है, अप्सरा योजना। ऐसा नाम रखा है, क्या बताया जाए, अप्सरा योजना। तेलंगाना का तीनों योजनाओं में दो जान चुके हैं, तीसरा देखते हैं क्या है भाई, नेथना बीमा योजना या बुनकर बीमा योजना। तो इसमें क्या है, हथकरघा तथा बुनकरों के लिए पाँच लाख रुपए तक की बीमा कवरेज प्रदान करना। ये मिलता होगा कि नहीं मालूम नहीं, लेकिन ये सब योजनाएं हैं, इनको आप याद रखिएगा। आगे चलते हैं महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में क्या है, नमो शेतकारी महासम्मान योजना और दूसरा है जीवला योजना। जीवला योजना और नमो शेतकारी महासम्मान योजना कहाँ की है, तो मुख्य है वो जो है महाराष्ट्र की है। इनके बारे में हम जिक्र कर लेंगे, अभी कर लेंगे। तो <clears throat> पहला में पहले के तहत क्या दिया जा रहा है, नमो शेतकारी सम्मान महासम्मान योजना, किसानों को छः हज़ार रुपये वार्षिक वित्तीय सहायता प्रदान करना इसका मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों जितने भी योजनाएं होती है दिया जाता है, लेकिन आधा तो उसी में खा जाते हैं लोग, तो ये सब है, लेकिन क्या किया जाए। चलो ठीक है, आगे देखते हैं जीवन जीवला योजना। इसके तहत जेल में बंद कैदियों को तीन साल के अधिक सजा काट रहे, जो तीन साल से अधिक सजा काट रहे हैं उनको पचास हज़ार रुपये तक का पर्सनल लोन दिया जाएगा। पचास हज़ार तक का जो है पर्सनल लोन दिया जाएगा। तो ये है जो जेल में बंद कैदी हैं और तीन साल से अधिक की सज़ा काट रहे हैं उनको ये जीव जीवला योजना दिया जाएगा महाराष्ट्र सरकार द्वारा। सही बात है, कैदियों के बारे में आप सोच रहे हैं, अच्छी बात है। दिल्ली सरकार make India one number one mission, make India number one mission के तहत दिल्ली सरकार भी योजना चला रही है। इसमें क्या है, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भारत को नंबर वन बनाने के लिए पांच मंत्र दिए हैं। हर बच्चे को मुफ्त शिक्षा, युवा रोजगार, सर्वोत्तम चिकित्सा, महिलाओं को सम्मान, किसानों को उपज का उचित मूल्य दिलवाना, ये क्या है, make India one number one mission ये मुख्य उद्देश्य है। दोस्तों यहाँ पे हम लोग हैं और यहाँ पे हैं तो हम देख रहे हैं शिक्षा से भी जुड़े हैं तो इसलिए हम बता सकते हैं कि हर घर, हर बच्चे को मुफ्त शिक्षा यहाँ पे सौ परसेंट दी जाती है। आप इंटर तक हैं तो आपको सौ परसेंट आपको मुफ्त ही शिक्षा दी जाती है। ग्यारह और दस वाले को थोड़ा कुछ बोर्ड फीस लग जाता है और कुछ नहीं लगता है, तो थोड़ा सा ही लगता है, बहुत कम है, वो कोई बोर्ड फीस देता है। और बाकी के सब एक से लेकर आठ तक एक रुपये नहीं लगता है किसी का। और जो फैसिलिटी है लगभग में सौ परसेंट एकदम पूरी अच्छी फैसिलिटी है जैसे प्राइवेट स्कूलों का है। अब बच्चों पे है, बच्चे पढ़े या ना पढ़े ये अन्य की बात है, लेकिन हर फैसिलिटी यहाँ पे उपलब्ध है। हर स्कूल में लाइब्रेरी है, हर स्कूल में आपको हर प्रकार के टीचर मिलेंगे, चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट के हों, हर स्कूल में मिलेंगे। पीटी से लेकर एसएटी जो होते हैं, स्पेशल एजुकेटर टीचर होते हैं, आपके गेम टीचर और इसके कला ड्राइंग, हर प्रकार के टीचर आपको मिलेंगे। योग हो गया, संस्कृत हो गया, सबके टीचर मिलेंगे। तो यहाँ पे काम अच्छा हो रहा है। कुछ जगह मान लीजिए कुछ बिल्डिंगों बनाई गई है, बिल्डिंगों में थोड़ा मोड़ा त्रुटियाँ, लेकिन बिल्डिंगें भी हर जगह की बहुत ही अच्छी है, शानदार है, और अन्य स्टेट से अगर तुलना करें तो। आगे चलते हैं। खैर ये तो दिल्ली की बात है, हम सोचते हैं दिल्ली जैसी व्यवस्था हमारे यूपी में भी हो जाए। आगे चलते हैं दोस्तों, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में योजनाएँ जो हैं, नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना चलाया जाता है। नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना है, इसमें क्या है, दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देना तथा दुग्ध उत्पादकों को सहकारी समितियों को उचित मूल्य पर दूध बेचने का अवसर प्रदान करना है नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना का मुख्य उद्देश्य है। आगे है उत्तर प्रदेश की दूसरी योजना है पंचामृत योजना। पंचामृत योजना भी चलाई जा रही है योगी बाबा की तरफ से, दो योजनाएं चलाई जा रही है। आ, इसमें जो है पंचामृत योजना योजना में क्या है, किसानों की आय बढ़ाने के लिए गन्ने की उत्पादन लागत को कम करना तथा दलहन तिलहन सब्जी उगाने के लिए प्रोत्साहित प्रोत्साहित करना। दोस्तों यहाँ जो सब्जी उगाने की बात है तो आप तो इतना ज़्यादा गाय भैंस ये सबको सब्सिडी दे दे रहे हैं कि वो तो ये सब दलहन तिलहन सब कुछ होने नहीं दे रहे हैं, तो इससे लाभ क्या होगा लोगों को। आगे चलते हैं, मध्य प्रदेश की कुछ योजनाएँ देख लेते हैं। खैर तो आपके उत्तर प्रदेश की जो योजनाएँ दो मुख्य रूप से इस समय है, तो उसमें नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना है और दूसरा है पंचामृत योजना है। पंचामृत योजना में किसानों की आय बढ़ाने के लिए गन्ने की उत्पादन लागत को कम करना तथा दलहन तिलहन और सब्जी उगाने के लिए प्रोत्साहित करना ये मुख्य उद्देश्य है। तो इसमें देखते हैं मध्य प्रदेश में पहला योजना है मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना। एक योजना है मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना। दूसरा है आपका, दूसरा जो योजना है मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना।
तीसरा है लाडली बहना योजना। ये लाडली बहना योजना बार बार पेपर में पूछा जा रहा है कि लाडली बहना योजना कहाँ की है। और इसके बाद ला, लाडली लक्ष्मी योजना टू भी चलाया जा रहा है। और इसके बाद एक और योजना है, इसको भी देख लेते हैं। तो लाडली बहना हो गया, लाडली लक्ष्मी योजना हो गया, फिर मुख्यमंत्री आशीर्वाद योजना है, ये भी बाल योजना है, इसको भी याद रखिएगा। तो ये आपकी जो पांच योजनाएं हैं मध्य प्रदेश की। तो मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना के तहत किया क्या जा रहा है, तो इसमें है राज्य में रोजगार युवाओं को विभिन्न क्षेत्रों में 700 विभिन्न कार्यों में प्रशिक्षण देना, उन्हें रोजगार के अवसर उपलब्ध करवाना, ये तो बहुत अच्छी बात है। आगे आपका मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना, मुख्यमंत्री आवासीय भूमि अधिकार योजना, इसके तहत क्या किया जा रहा है, इसके तहत प्रत्येक लाभार्थी परिवार को आवास निर्माण के लिए लगभग 600 वर्ग फीट का भूमि भूखंड दिया जा रहा है। इसके तहत प्रत्येक लाभार्थी परिवार को आवास निर्माण के लिए लगभग 600 वर्ग फीट का भूखंड दिया जाएगा, ऐसा इस बात में कहा गया है। ये तो अच्छी बात है। आगे चलते हैं, लाडली बहना योजना, इसके तहत गरीब बहनों के को प्रति माह एक हज़ार जैसे आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, आय के दायरे में नहीं आएगा, आयकर के दायरे में नहीं आएगा। लाडली बहना योजना के तहत क्या है कि गरीब बहनों को प्रति माह एक हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी, जो आयकर के दायरे में नहीं आएगी, ऐसी बात है। आगे लाडली लक्ष्मी योजना, लाडली लक्ष्मी योजना में क्या है दोस्तों, ए बी एम पी की योजना है। इसमें लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 जो चलाया जा रहा है, बारहवीं कक्षा की परीक्षा पास कर कॉलेज में एडमिशन लेने वाली बच्चियों को पच्चीस सौ रुपये नहीं पच्चीस हज़ार रुपये की रकम दो किस्त में अलग-अलग दी जाएगी, जबकि medical, I I M, I T, I I I T या इसके तहत किसी संस्थान में एडमिशन लेने पर पूरी फीस राज्य सरकार भरेगी। ये तो बहुत अच्छी बात है दोस्तों, अगर ये योजनाएं हो रही हैं और कान मतलब ज़मीनी स्तर पे है तो ये तो इसको बहुत ही बढ़िया योजना है, इसको मानना पड़ेगा। आगे चलते हैं, अगला है मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना। इसमें क्या है कि 18 वर्ष की उम्र के बाद अनाथ बच्चों को प्रति माह पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी, पाँच हज़ार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी। अगर दोस्तों ये सब योजनाएं लागू होती होगी और इसको जो लोग पा रहे हैं, जो इसके हकदार हैं, तो वास्तव में सराहना, सराहना के पात्र है ये सरकार है, एमपी सरकार। आगे चलते हैं दोस्तों, आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश में तीन योजनाएं, दो है, मत मत्स्य कारा भरोसा योजना है और दूसरा है फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट योजना है। तो मत मत्स्य कारा भरोसा योजना के तहत क्या किया जा रहा है, तो समुद्री मछली पकड़ने पर वार्षिक प्रतिबंध के समय मछुआरों को वित्तीय सहायता प्रदान किया जाएगा। अगर मछली पकड़ने पर वार्षिक जो प्रतिबंध लगाया जाता है उस समय अगर मछुआरों को वित्तीय सहायता दिया जाएगा जब पकड़ने पर प्रतिबंध रहेगा तब। आगे है फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट योजना। ये क्या है? तो इस योजना में ग्रामीण आबादी में लोगों के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों पर एक डॉक्टर को प्रत्येक वार्ड में उपलब्ध कराना इस योजना का मुख्य उद्देश्य है। तो ये था आंध्र प्रदेश की मत्स्यकार भरोसा योजना और फैमिली डॉक्टर योजना। तो फैमिली डॉक्टर योजना ग्रामीण आबादियों में लोगों के स्वास्थ्य की देखभाल के लिए प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों से एक डॉक्टर को प्रत्येक वार्ड में उपलब्ध कराना फैमिली डॉक्टर योजना का मुख्य उद्देश्य है। और दोनों योजनाएं आंध्र प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही है। असम सरकार की बात करते हैं, असम में जो योजनाएं हैं उसमें आपका पहला है अरुणा दो टू पॉइंट जीरो योजना है, अरुणा दो जो है वो योजना है। दूसरा है विद्यारथ स्कूल ऑन व्हीसल व्हील्स परियोजना है। तीसरा आपका स्वनिर्भर नारी योजना है। चौथा है रिहैब प्रोजेक्ट है और पांचवा योजना में प्रोजेक्ट सद्भावना चलाया जा रहा है। तो अरुणोदय जो टू पॉइंट जीरो योजना चलाया जा रहा है उसके तहत क्या है, तो राज्य के लगभग सत्रह लाख महिलाओं को प्रति माह डीबीटी के माध्यम से बारह सौ पचास रुपये आर्थिक सहायता देना है। और दूसरा जो योजना है आपका असम सरकार की दूसरी योजना विद्यारथ स्कूल ऑन व्हीसल्स परियोजना, व्हीलस व्हीलस परियोजना जो है हिल्स वे हिल्स परियोजना जो है उसमें क्या है कि आर्थिक रूप से कमजोर विकलांग बच्चों को मुफ्त में प्रारंभिक शिक्षा उपलब्ध कराना इसका मेन लक्ष्य है। आगे स्वनिर्भर नारी योजनाओं में स्व, स्व स्वदेशी स्वदेशी जो है महिलाएं बुनकरों को सशक्त बनाना और हथकरघा वस्तुओं को प्रोत्साहित करना मुख्य उद्देश्य है। आगे है रिहैब प्रोजेक्ट। रिहैब प्रोजेक्ट के तहत मानव बस्तियों में हाथियों के प्रवेश को रोकने के लिए उनके मार्ग में मधुमक्खियों की बाड़ लगाना एक मुख्य उद्देश्य है कि मानव बस्तियों में हाथियों के जो प्रवेश है उसको रोकने के लिए असम सरकार द्वारा एक योजना चलाई जा रही है। उनके मार्ग में जो है हाथियों को प्रवेश को रोकने के लिए उनके मार्ग में मधुमक्खियों की बाड़ लगाया जा रहा है और 21 योजना के तहत लगाया जा रहा है, तो रिहैब प्रोजेक्ट योजना के तहत लगाया जा रहा है। आगे जो है प्रोजेक्ट सद्भावना, ये क्या है? ये भी असम सरकार की योजना है प्रोजेक्ट सद्भावना। इसमें राज्य के प्रशासन में सुधार करने हेतु राज्य सचिवालय में लंबित फाइलों का तेजी से निपटारा करना भी प्रोजेक्ट सद्भावना का मुख्य उद्देश्य है। सद्भावना एक्सप्रेस जो होती है उसी के तर्ज पे ये शुरू किया गया असम सरकार द्वारा। अब हम बात करते हैं हरियाणा राज्य की।
सुशासन पुरस्कार योजना, चिराग योजना और मातृशक्ति उद्यमिता योजना, ये तीन योजनाएं जो हैं हरियाणा सरकार द्वारा चलाई जा रही है। उसमें आपका है सुशासन पुरस्कार योजना, चिराग योजना और अमृत शक्ति उद्यमिता योजना। तो हरियाणा सरकार द्वारा जो योजनाएं चलाई जा रही है उसमें तीन ये मुख्य थी। तो पहला देखते हैं सुशासन पुरस्कार योजना क्या थी। तो इसमें क्या है, कार्यस्थल पर असाधारण प्रयास करने वाले व्यक्तियों को सम्मानित करना इसका मुख्य उद्देश्य है। चिराग योजना में, चिराग योजना में 108 मतलब एक लाख अस्सी हज़ार, एक दशमलव आठ लाख वार्षिक कम आय वाले परिवार के बच्चों को कक्षा दूसरी से बारहवीं तक, मतलब एक लाख अस्सी हज़ार रुपया अगर कोई पा रहा है, उसका वार्षिक आय से कम है, तो उनके बच्चों को कक्षा एक, कक्षा दूसरी से कक्षा बारहवीं के तक निजी स्कूलों में मुफ्त प्रवेश दिया जाएगा। आगे मातृशक्ति उद्यमिता योजना में, इसमें जिन महिलाओं की पारिवारिक वार्षिक आय पाँच लाख से कम है उन्हें तीन लाख रुपये ऋण सात परसेंट की ब्याज दर पर उपलब्ध कराया जाएगा। सात परसेंट तो ज़्यादा है दोस्तों, इतना तो नहीं रहना चाहिए। सात परसेंट पे देकर कोई पुरस्कार नहीं कर रहे हैं महान से, तो ये कोई ये नहीं है कि बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। मातृ उद्यमिता योजना में जिन महिलाओं की पारिवारिक वार्षिक आय पाँच लाख से कम है उन्हें तीन लाख रुपये का ऋण सात परसेंट की ब्याज दर पर उपलब्ध करवाया जाएगा। तो ये तो सात परसेंट नहीं, दो परसेंट रहना चाहिए, तीन परसेंट बहुत है यार, सात परसेंट क्यों कर रहे हो। आगे देखते हैं, कोई मैं नहीं लेगा। आगे है आपका पंजाब, इसमें school of animation project, project इसमें क्या है, एक मिनट, पंजाब सरकार द्वारा जो चलाई जा रही योजना है उसमें दो है, स्कूल ऑफ एनिमेशंस प्रोजेक्ट है, लोक मिलनी योजना है। दो योजनाएं हैं पंजाब सरकार द्वारा, एक है स्कूल ऑफ एनिमेशन प्रोजेक्ट है, दूसरा है लोक मी-, मिलनी योजना है। तो स्कूल ऑफ एनिमेशन प्रोजेक्ट के तहत क्या है, इसके तहत कक्षा बारह से कक्षा नौ से बारह तक के सरकारी स्कूलों को school of any, any eminence में अपग्रेड किया जाएगा। इसके तहत जो है कक्षा नौ से बारह तक के सरकारी स्कूलों को एमिनेंस में अपग्रेड किया जाएगा। और लोक मिली योजना क्या है, लोक मी-, मिलनी योजना क्या है, इसमें जब जनसंपर्क बढ़ाना, राज्यों के लोगों की शिकायतों के निवारण के लिए मंच प्रदान करना।
केरल योजनाएं देखते हैं केरल सरकार द्वारा। पहला योजना है एक पंचायत में एक खेल का मैदान परियोजना। एक पंचायत में एक खेल का मैदान होगा, एक केरल सरकार की योजना है। दूसरा है प्रौद्योगिकी हस्तांतरण हस्त हस्तांतरण योजना है। दूसरा है वजीफा योजना है। तो तीन योजनाएं हैं केरल सरकार द्वारा। इसमें पं, एक पंचायत में एक खेल का मैदान परियोजना के तहत क्या किया जा रहा है? खेल संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए स्थानीय स्तर पर खेल के मैदान का निर्माण करना इसका मुख्य कार्य है। दूसरा आपका जो है, दूसरा योजना देखते हैं, प्रौद्योगिकी हस्तांतरण योजना। इसमें देश के देश में सरकारी अनुसंधान संस्थाओं से प्रौद्योगिकी लाइसेंस प्राप्त करने के लिए नए स्टार्टअप उद्यमों द्वारा किए गए व्यय की पूर्ति के लिए योजना बनाना है। दूसरा है वजीफा योजना। इसके तहत है राज्य के कनिष्ठ वकीलों को हर महीने तीन हज़ार रुपये भुगतान किया जाएगा। ये कौन सी योजनाएँ चला दी? इसमें क्या है? वजीफा योजना। इसमें राज्य के कनिष्ठ वकीलों को हर महीने तीन हज़ार का भुगतान किया जाएगा। तो दोस्तों ये थे योजनाएँ। और इसके बाद ये आखिरी योजनाएँ हैं जो आपको त्रिपुरा की देखने को मिलेगी। कौन सी योजनाएँ हैं ये देख लीजिए, त्रिपुरा सरकार की है मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना। मुख्यमंत्री चा श्रमिक कल्याण प्रकल्प योजना। तो इस योजना के तहत राज्य के सात हजार चाय बागान श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करना है। तो फ्रेंड्स ये थे योजनाएं। कुछ आवाज़ गजब आ रही होगी क्योंकि जुकाम बुखार है। तो दोस्तों आप लोग पढ़ते रहिए। bpsc का एग्ज़ाम जो प्राइमरी का था वो अभी असमंजस में है, क्या होगा आगे नहीं होगा, बीएड वाले को क्या करेंगे, कोई सरकार की तरफ से उचित समाधान निकल कर नहीं आ रहा है, ना लोग कोई कमेंट कर रहे हैं। तो दोस्तों अपने तैयारी को आप अच्छे से रखिए, अपना गेम जो गोल है गोल को ऊंचा रखिए। अगर मान लीजिए बीएड वाले वहाँ से एलिजिबल नहीं होते हैं, उसमें नहीं रखती है सरकार, तब भी कोई बात नहीं है। ये तो खैर है कि जो बीएड लोग किए हैं उनका क्या है, कहीं ना कहीं हानि है। सरकार को एक नियम हमेशा के लिए बना देना चाहिए जिससे बच्चे बार बार ना भटके। ये सरकार की एक कह, कह सकते हैं त्रुटियां हैं, गलतियां हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। सर्वोच्च न्यायालय भी जो आदेश दिया उसको भी सोचना चाहिए कि कोई बच्चे इतना दिन पढ़ाई करता है और एक टारगेट बनाता है, पैसा देता है, हर चीज़ करता है और आप उसको बार बार संशोधन करते रहते हैं। तो कोई नियम बने एक बार बने, ये भी खासकर जो पढ़ाई से संबंधित है और नौकरी से संबंधित है, इसमें बार बार उलट फेर होने की ज़रूरत नहीं है। किसके लिए क्या है एलिजिबल वो पहले से डिसाइड हो, बार बार इसको बदलना, इधर करना उधर करना, ये बच्चों के हित में नहीं है। तो दोस्तों आप अपने पढ़ाई पे फोकस करते रहिए। खैर वो सरकारों की काम है और वो करेंगे अपना काम, आपका अपना काम है पढ़ाई करना, ईमानदारी से करना, उसको करते रहिए। देखिए क्या होता है उसमें, प्राइमरी में कैसे बैठाते हैं और क्या करते हैं। पेपर अगर मान लीजिए वहाँ का जो सचिव हैं जो भी हैं वो कह रहे हैं कि अतुल प्रसाद जो भी हैं कि हाँ पेपर होगा तो होगा, तो आप अपने तैयारी को करते रहिए। वो तैयारी वहाँ नहीं काम आएगी तो कहीं ना कहीं ज़रूर काम आएगी। इसी उम्मीद के साथ अपने धैर्य को बनाए रहिए, आप हौसला मत हारिए, आप बहुत ही मेहनती लोग हैं, अच्छे से प्रयास करते रहिए क्योंकि आगे बहुत कुछ करना है। ठीक है, तो धन्यवाद, नमस्कार।